अपने जीवन की सबसे सुंदर स्मृतियों को कभी भूलना नहीं चाहिए। गुजरे हुए अच्छे पल ही वह डोर हैं जिनसे जीवन की पतंग हवा में ठहरती है। पतले से पारदर्शी कागज और कमजोर तिलियों के दम पर हवा को आत्मविश्वास से चीरती हुई फड़फड़ाती है, सिर्फ इसलिए कि उसके संतुलन को एक डोर ने साध रखा है। संतुलन उस धरती से जहां से उठती हुई वह ऊंचे और ऊंचे आकाश में पहुंच गई। धरती की स्मृति और गंध उसे याद रखनी है। हमें याद रखने हैं अपने जीवन के वो सबसे सुंदर दिन, वो सारे पल जब हमको कोई अच्छा लगा था, जब हमने किसी पर यकीन किया था, जब किसी ने हमारे भरोसे को मजबूत किया था। हमें अपने भीतर के निर्दोष कौतुक को मिटने नहीं देना है। बहुत सारे अच्छे पलों को समेट कर सहेज कर रखना है, जिससे मुश्किल हवाओं का सामना किया जा सके, ठहरा जा सके, टिका जा सके। अपने कमज़ोर पारदर्शी पतंगी कागज़ जैसे मन को ही अपनी सबसे बड़ी ताकत बनाया जा सके। स्मृतियाँ हमें अतीत की तरफ नहीं ले जाती, स्मृतियाँ हमें खुद के भीतर खोई हुई जगहों पर वापस ले जाती हैं, जहां हम अपने आप को ही भूल आए थे, कहीं छोड़ आए थे। इसलिए अपनी यादों से प्रेम करना अतीत जीवी होना नहीं है, बल्कि खुद की ही उंगली थाम कर आगत की तरफ चलना है। हर अगला पल भविष्य के गर्भ में है। आपने अपने ही बचपन के जिस प्रतिरूप की उंगली थामी है, वही कह रहा है कि जो आने वाला है उसमें आस्था रखो। यकीन करें, यह बात सिर्फ आपको आपका अतीत ही इतने भरोसे के साथ कह सकता है। यादें कड़वी भी होंगी, लेकिन हम उसे याद तो रखें जिसने हमारे भीतर की आस्था को मजबूत रखा है। कैसा भी कठिन मौसम हो, मन के भीतर उम्मीदें सदा जंगली फूलों की तरह उगाती हैं, बस उन्हें सहेजे रखना है। सुंदर स्मृतियां आपके जीवन का हासिल है, वह आपकी सबसे बेशकीमती धरोहर है। उन पर वक्त की धूल नहीं जमने देनी है। कम से कम हम तो उसे साफ करते रहें, चमकाते रहें। जो आज है वह भी कल सुखद स्मृति ही बनने वाला है। अपने आज को सुंदर बनाएं ताकि कल जब वह याद बने तो हमें खुशी हो। जब भी कुछ अच्छा पढ़ना होता है तो मैं सोचती हूँ कि वो सब कुछ आप सबके साथ शेयर करूँ। आज की रचना दिनेश श्रीनेत जी की लिखी हुई है। दिनेश श्रीनेत जी एक पत्रकार और अच्छे लेखक हैं। आज की रचना आपको कैसी लगी यह हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। और हाँ, अगर आपको हमारा काम अच्छा लग रहा हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। फेसबुक पेज को आप फॉलो भी कर सकते हैं। शुक्रिया।